Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मैं हूं कृतिका पांडे और जैसा आप जानते हैं कि इस टाइम हम अपने तैयार कर रहे हैं MCQs ट्रिपल सी और O-Level के एग्जाम्स के लिए, क्योंकि कोर्स तुम्हारा कंप्लीट हो चुका है ट्रिपल सी का। और अब हम क्या कर रहे हैं, हर एक चैप्टर के टॉपिक वाइज टॉपिक MCQs तैयार कर रहे हैं। तो जैसे लास्ट में आप जानते हैं, लास्ट क्लास हमारी लिब्रे ऑफिस MCQs की थी, जिसमें हमने 50 MCQs अपने वो तैयार किए थे जो कि बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं या फिर पूछे जाएंगे, तो ऐसे क्वेश्चंस हमने तैयार किए थे। और वैसे ही आज हम 100 MCQs लेके आए हैं आपके लिए, जो कि आपकी Internet, networking या फिर email, Social Networking, इसके साथ ही साथ उसमें e commerce, virtual reality, augmented reality, malware, antiviruses जैसे बहुत सारे टॉपिक्स के क्वेश्चन आपको इसमें मिलेंगे। इसमें सिर्फ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही नहीं, साथ में हमने लास्ट में कुछ ट्रू फॉल्स भी रखे हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो हर एक क्वेश्चन को आपको हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको मिलेगा और मैं अच्छे से एक्सप्लेन करके आपको बताऊंगी कि उसका आंसर वो कैसे है और बाकी जो ऑप्शंस दिए हुए हैं वो ऑप्शंस का भी क्या मतलब है। तो देखिए 100 क्वेश्चन है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, बस आप वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। आपकी अगर आपने ये क्वेश्चंस मन लगा के पढ़ लिए तो आपके समझ लीजिए कि चैप्टर 6 और 7 की आपकी बिल्कुल तैयारी हो चुकी है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, Internet जिसे कभी-कभी केवल नेट भी कहा जाता है, इसका मतलब ये है the internet sometimes called simply net, जिसे कभी-कभी सिर्फ नेट भी कहा जाता है, वो Internet क्या है? तो देख लेते हैं यहाँ पे options. A huge network of networks that joins computers from all across the world, पहला ऑप्शन तो ये है। अब सेकेंड ऑप्शन देख लेते हैं। तो सेकेंड ऑप्शन है an internet communication an internal communication system, मतलब एक इंटरनल कम्युनिकेशन सिस्टम। अब आप बताइए क्या Internet कोई इंटरनल कम्युनिकेशन सिस्टम है? मतलब कोई ऐसी चीज है जो कि एक सिर्फ एक ब्रांच, एक स्टूडियो या फिर एक रूम के अंदर रह जाए, ऐसा तो है नहीं। तो देखिए साथ ही साथ देखते चल रहे हैं कि इसका मतलब ये है कि जो हमारा सेकेंड ऑप्शन है ये तो बिल्कुल ही गलत है। इसके बाद क्या है, a communication system for the government, government के लिए कम्युनिकेशन सिस्टम, क्या ये Internet है? तो ये भी सही नहीं है, क्योंकि Internet सिर्फ गवर्नमेंट के लिए तो नहीं है, बाकी सबके लिए है, पूरी दुनिया के लिए है, तो ये भी गलत हो गया। अब जब ये दोनों गलत हो गए तो ऑब्वियस है कि डी वाला ऑल ऑफ द एबव भी गलत हो गया। तो इसका सही आंसर क्या है, A, a huge network of networks that joins computers from all across the world. तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, what does the term DM stand for in social media. तो आपने जैसे बहुत सुना होगा सोशल मीडिया में आपने डीएम वर्ड बहुत सुना होगा। लोग अक्सर कहते हैं ना कि मुझे डीएम करें, प्लीज डीएम, प्लीज डीएम, ऐसा करके लोग बोलते हैं। तो ये डीएम क्या होता है? तो ऐसे क्वेश्चंस ज्यादातर पूछे जाते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे चार ऑप्शन है, dynamic media, digital marketing, direct message और डेटा मैनेजमेंट। तो मैं आपको बता दूं कि ये आपके सारे गलत है, ए भी गलत है, बी भी गलत है और डी भी गलत है। तो आपका जो सही आंसर है वो है डायरेक्ट मैसेज। कौन सा? ऑप्शन सी आपका सही है, जहां पे डीएम का मतलब होता है डायरेक्ट मैसेज। क्लियर है? चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who is the founder of Facebook? देखिए बहुत आसान सा क्वेश्चन है और आपने बहुत ज़्यादा इसका आंसर सुना भी होगा, इन, इन आपने इन फाउंडर का भी नाम बहुत सुना होगा कि फेसबुक के फाउंडर कौन है। तो देखिए जेफ बेजोस, जैक डोर्से, सुंदर पिचाई और मार्क जुकरबर्ग। तो जैसे हम लोग भी जानते हैं कि फेसबुक के जो फाउंडर हैं वो है मार्क जुकरबर्ग। ऑप्शन डी आपका इसमें सही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं अब। What is the main purpose of the like button on social media? Social media पर लाइक बटन का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? जैसे हम लोग कहते हैं ना कि लाइक शेयर करें, लाइक कमेंट करें, तो उस लाइक का मेन पर्पस क्या होता है? अब ऐसे तो हमें इन क्वेश्चंस के आंसर पता होते हैं, पर जब रिटर्न की बात आती है तो कहीं ना कहीं हमें फिर कंफ्यूजन हो जाता है कि हम क्या इसमें कौन सा ऑप्शन चूज करें, है ना। तो देखिए इसमें ऑप्शन है टू एक्सप्रेस डिसएग्रीमेंट। क्या किसी का, किस किसी को आप डिसएग्रीमेंट एक्सप्रेस करने के लिए आप उसे लाइक करोगे? मतलब डिसएग्रीमेंट का मतलब क्या होता है कि मेरा एग्रीमेंट इसमें नहीं है, मुझे ये पसंद नहीं आया, तो क्या आप नापसंदी दिखाने के लिए उस, उसको लाइक करोगे? नहीं, ये तो गलत हो गया भाई। चलिए अब अगला देख लेते हैं, to save a post for later. बाद के लिए आप एक पोस्ट सेव करना चाहते हो लाइक बटन की मदद से, तो उसमें तो सेव का ऑप्शन अलग आता है जहां से आप उसे सेव कर सकते हो, तो ये भी गलत हो गया। ठीक है, उसके बाद क्या है, टू शो एप्रिसिएशन और अप्रूवल। उसे आप एप्रिसिएशन देना चाहते हो और उसे आप अप्रूवल देना चाहते हो, मतलब आप उसकी प्रशंसा करना चाहते हो कि हाँ आपने अच्छा किया और आप उसे अप्रूव कर रहे हो कि हाँ आपका काम अच्छा था। उसके बाद अगला ऑप्शन क्या है, टू रिपोर्ट इनअप्रोप्रिएट कंटेंट। क्या आपको वो जो पोस्ट है वो आपको अच्छा नहीं लगा, वो कि, वो किसी भी तरीके से आपको पसंद नहीं आया, भड़काऊ है या जो भी है, तो आप उसको कुछ आपत्ति शो करके आप उसको लाइक कर रहे हो, तो ऐसा तो नहीं है, ये भी गलत है। अगर किसी को किसी पोस्ट से आपत्ति होगी तो उसे वो लाइक नहीं करेगा। तो इसका सही आंसर है टू शो एप्रिसिएशन ऑन और अप्रूवल। क्लियर है? चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। What is the full form of internet? Internet का फुल फॉर्म क्या होता है? ठीक है, तो Internet का फुल फॉर्म देखिए क्या है, इंटर, सबसे पहला ऑप्शन है intercontinental network, internal network, interconnected network और इंटरनेशनल नेटवर्क। तो देखिए Internet का फुल फॉर्म होता है इंटरकनेक्टेड नेटवर्क। क्या होता है? इंटरकनेक्टेड नेटवर्क, ऑप्शन सी वाला। इसमें देखिए इंटर और नेट दो लेके आपका Internet शॉर्ट फॉर्म बना दिया जाता है, पर इसका फुल फॉर्म होता है इंटरकनेक्टेड नेटवर्क। क्लियर है?
चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, full form of WWW। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये बहुत आसान क्वेश्चन है। तो WWW की फुल फॉर्म क्या होती है? तो WWW की फुल फॉर्म है, देखिए, world wide web, world wide web, world web wide, all of these. तो देखिए इसका सही आंसर जो है वो है, आप सही सोच रहे हैं, इसका सही आंसर है world wide web, option B. World wide, world मतलब दुनिया, विश्व, संसार, वाइड उसमें फैला हुआ एक वेब, पूरी दुनिया भर में फैला हुआ एक वेब। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। In which year was YouTube founded? YouTube कब, यूट्यूब की कब स्थापना हुई, कब से यूट्यूब स्टार्ट हुआ, यूट्यूब कब बना? ठीक है, देखिए 2002, 2005, 2008, 2010। तो इसका जो सही आंसर है वो है 2005। और 2005 में कौन सा मंथ था? वो था फेब मंथ, फरवरी 2005 में यूट्यूब की स्थापना हुई थी। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, the concept of the internet was organisated, organisated in. तो Internet का जो कॉन्सेप्ट था, जो उसकी अवधारणा थी, उसकी उत्पत्ति कहाँ से थी, कहाँ से हुई थी? Internet की उत्पत्ति कहाँ से हुई थी या फिर कब हुई थी? ठीक है, तो 1970, 1969, 1971, 1981। तो इसकी उत्पत्ति कब हुई थी? 1969 में Internet की उत्पत्ति हुई थी 1969। कभी भी अगर आपसे कोई पूछे कि Internet कब बना तो आप कहेंगे 1969। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। The origin of the internet was developed from the concept of. Internet, Bharat में Internet किसके माध्यम से शुरू हुआ था? भारत में Internet किसके माध्यम से शुरू हुआ था? किस कंपनी के माध्यम से भारत में Internet शुरू हुआ था? तो देखिए क्या वो माइक्रोसॉफ्ट है? नहीं, वो माइक्रोसॉफ्ट तो बिल्कुल भी नहीं है, ये गलत है। आईबीएम भी नहीं है, ठीक है, वेब भी नहीं है, वेब कोई चीज नहीं है, वेब कोई कंपनी नहीं है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है अर्पानेट। क्या है? अर्पानेट। भारत में Internet की स्टार्टिंग हुई थी अर्पानेट के माध्यम से। अर्पानेट क्या है? सबसे बड़ा नेटवर्क है। अर्पानेट की फुल फॉर्म होती है, मैं आपको बता दूं, advanced research project agency network. ठीक है, ये अर्पानेट की फुल फॉर्म होती है जो कि कई बार क्वेश्चंस में ये पूछ भी ली जाती है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, भारत में Internet किसके माध्यम से शुरू हुआ था? किसके माध्यम से सबसे पहले भारत में Internet शुरू हुआ था? बीएसएनएल, वीएसएनएल, एमटीएनएल या फिर नन ऑफ these. तो देखिए अगर आपको लग रहा हो कि ये बीएसएनएल है तो ये बिल्कुल गलत है, बीएसएनएल की से नहीं शुरू हुई थी।
और जब इससे नहीं शुरू हुई थी तो फिर एमटीएनएल से भी नहीं शुरू हुई थी। तो भारत में सबसे पहले Internet स्टार्ट हुआ था बीएसएनएल की मदद से। और जैसे आप बीएसएनएल का फुल फॉर्म जानते हो, इसका फुल फॉर्म होता है भारत संचार निगम लिमिटेड, ठीक है। और बीएसएनएल का फुल फॉर्म होता है विदेश संचार निगम लिमिटेड। क्या होता है? विदेश संचार निगम लिमिटेड। क्लियर है? तो भारत में Internet की स्टार्टिंग हुई थी बीएसएनएल से, और कब हुई थी? 1969 से। और किसकी मदद से? अर्पानेट की मदद से। क्लियर है? तीन क्वेश्चन हमारे यहाँ पे बिल्कुल तैयार हो गए। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the purpose of a hashtag in social media? Social media में हैशटैग का बहुत यूज किया जाता है, तो उस हैशटैग का क्या उद्देश्य है, हैशटैग का क्या पर्पस है, किस लिए हैशटैग यूज किया जाता है, ठीक है। तो देखिए, टू इंडिकेट अ क्वेश्चन, किसी क्वेश्चन को इंडिकेट करने के लिए क्या हैशटैग यूज किया जाता है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ये तो ऑप्शन गलत है। टू मार्क कीवर्ड और टॉपिक, इसे छोड़ते हैं। अगला है टू एक्सप्रेस इमोशन, इमोशन को एक्सप्रेस करने के लिए नहीं, ये भी गलत है। इसके बाद क्या है? To share location, location share करने के लिए भी नहीं है। तो हैशटैग का यूज किया जाता है टू मार्क कीवर्ड और टॉपिक्स, इसके लिए हमेशा हैशटैग का यूज किया जाता है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, what is the meaning of MAC address? MAC address का मीनिंग क्या है, मतलब मैक एड्रेस का फुल फॉर्म क्या है? Mobile access control, media access control, both A and B, none of these. तो मैं आपको बता दूं कि मोबाइल एक्सेस कंट्रोल तो है ही नहीं, बोथ ए एंड बी भी नहीं है और नन ऑफ दीज भी नहीं है। तो आपको पता है सही आंसर हो जाएगा इसका मीडिया एक्सेस कंट्रोल। और मैंने आपको बताया था कि दो तरीके के एड्रेस होते हैं, एक मैक एड्रेस और एक आईपी एड्रेस, ठीक है। In 1969 ARPANET was developed by which country? उन्नीस सौ उनहत्तर में अर्पानेट का विकास किस देश के द्वारा हुआ था? मतलब जो उन्नीस सौ उनहत्तर में अर्पानेट से जो आपका अर्पानेट जो बना था उन्नीस सौ उनहत्तर में, वो किस देश ने बनाया था? तो जैसा आप जानते हैं कि जितने ज़्यादा नए नए जो इन्वेंशंस हुए हैं वो ज़्यादातर कहाँ हुए हैं? यूएसए में हुए हैं, ठीक है। तो इसका सही आंसर भी यूएसए ही हुआ। अर्पानेट कहाँ बना था? यूएसए में। और यूएसए की मतलब क्या होता है? यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, ठीक है। तो यहाँ अर्पानेट का क्या हुआ था? विकास हुआ था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Question number 14, what is the maximum duration for a video on Instagram main feed? देखिए क्वेश्चन समझिएगा, ये पूछ रहा है इंस्टाग्राम के मुख्य फीड पर किसी वीडियो को बनाने की अधिकतम अवधि क्या है। इसने मेन फीड पूछा है। आप कभी ये मत कंफ्यूज हो जाना कि आप उसको रील्स का बता दो, ठीक है। आप उसको किसका नहीं बताएंगे, आप एक सेकेंड, तो आप उसे रील्स का नहीं बताएंगे। देखिए ये क्वेश्चन जो है वो किसके लिए है? मेन फीड के लिए, रील्स के लिए नहीं है। अगर वो कभी रील्स के लिए पूछता तो आप बता देते कि उसके लिए सॉरी, तो आप उसके लिए उसको बता देते हैं कि रील्स के लिए जो मैक्स टाइम होता है वो होता है वन मिनट। क्या होता है? वन मिनट। वन मिनट कह लो या फिर आप सिक्सटी सेकेंड कह लो, जो भी ऑप्शन में दिया हो, पर वो भी मेन फीड की बात कर रहा है। तो मेन फीड में जो मैक्स टाइम होता है वो होता है आपका सिक्सटी मिनट। क्या होता है? सिक्सटी मिनट। और ये इसने अभी अधिकतम पूछा है मैक्सिमम, अगर वो मेन फीड के लिए कहीं मिनिमम पूछ देता तो आप बताते कि थ्री सेकेंड मिनिमम होता है। कितना होता है? थ्री सेकेंड्स। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन है, when sending an email which line describe the content of the message. Email भेजते समय कौन सी लाइन संदेश की विषय वस्तु के बारे में बताती है? जब आप मेल भेजते हैं, मैंने आपको फिलहाल ये सारी ही चीजें, Internet, Email, ये सारी क्लासेस में मैंने आपको ये सारी चीजें बहुत डिटेल से समझाई भी हैं, पढ़ाई भी हैं। अगर आपने वो वीडियोस देखे हैं तो आपको ये सारे आंसर्स अपने आप समझते आ जा रहे होंगे। ठीक है, तो देखिए Email भेजते समय कौन सी लाइन संदेश की विषय वस्तु के बारे में बताती, कौन सी लाइन ये बताती है कि ये मेल किस लिए है, इस मेल का पर्पस क्या है। ठीक है, तो मैंने आपको ये बताया था कि मेल भेजते समय हमेशा मेल का पर्पस क्या है ये हमेशा सब्जेक्ट में लिख दिया जाता है। ठीक है, और ये इसलिए लिख दिया जाता है ताकि बाहर से ही पता चल जाए लोगों को कि मेल किस लिए है, ताकि वो उसको इंपॉर्टेंस दे सके। जैसे अगर मान लिया जॉब एप्लीकेशन के लिए मेल है तो हम सब्जेक्ट में लिख देंगे रिगार्डिंग टू जॉब एप्लीकेशन। तो जब भी आप किसी को मेल करोगे तो जब आप, आप जानते हो कि जैसे व्हाट्सएप वगैरह बार बार चेक किया जाता है, ऐसे मेल कोई बराबर चेक नहीं कर पाता। ठीक है, तो जब आप इस तरीके से सब्जेक्ट लिख दोगे तो लोगों को पता चलेगा कि ये इंपॉर्टेंट मेल है। तो इसीलिए हमेशा मेल में कोशिश करिए कि आप सब्जेक्ट वहां पे डाल दीजिए जो क्या बताएगी, उसके विषय वस्तु के बारे में बताएगी। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन अब देखते हैं। Which of following statement is not correct about IP address? इनमें से कौन सा सेंटेंस आईपी एड्रेस के लिए सही नहीं है? ठीक है, चलिए देख लेते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है IP address is always unique for each computer. ठीक है, सबसे पहला ऑप्शन। तो देखिए मैंने आपको पहले बताया है ये चीज कि आईपी एड्रेस क्या होता है। आईपी एड्रेस क्या होता है, हर एक नेटवर्क से जुड़े हर एक कंप्यूटर की आइडेंटिटी जो होती है उसको आईपी एड्रेस कहते हैं। जैसे हम ह्यूमंस हैं, हमारे पास आइडेंटिटी क्या है, आधार कार्ड। आधार नंबर जो होता है वो हमारा दुनिया में किसी भी दूसरे पर्सन से मैच नहीं करता, वो हमारी यूनिक आइडेंटिटी है, है ना। ऐसे ही कंप्यूटर की जो यूनिक आइडेंटिटी होती है उसको आईपी एड्रेस कहा जाता है। आईपी एड्रेस हर एक कंप्यूटर का अलग होता है। क्लियर है? तो देखिए ये ऑप्शन तो इसका मतलब फिर सही है। ये क्या पूछ रहा है कि कौन सा सही नहीं है, ये तो सही है। अब बी पे आते हैं, an IP address consist of four byte.
ये कह रहा है कि एक आईपी एड्रेस फोर बाइट से बना होता है या फिर थर्टी टू बिट से बना होता है। तो मैंने आपको पहले ये चीज़ बताई है कि मैंने फंडामेंटल की क्लास में बताई थी कि वन बाइट इक्वल टू होते हैं एट बिट। तो जब फोर बाइट की बात चल रही तो ऑब्वियस है कि थर्टी टू बिट हो जाएँगे। तो ये बात सही है कि आईपी एड्रेस फोर बाइट या फिर थर्टी टू बिट से बन के बना होता है और जो कि can be number from zero to two twenty five, जिसमें आईपी एड्रेस में जीरो से लेके दो सौ पचपन तक का कोई भी नंबर दिया हुआ होता है। तो ये चीज़ भी बिल्कुल सही है, ये भी मैंने आपको पहले पढ़ाई, तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। ठीक है, इसके बाद अगला क्या है, फॉर ब्राउजिंग और sending an email an IP address, ठीक है, assign to the computer is required. जब भी आप किसी को कोई मेल वगैरह कुछ भी भेज रहे हो या फिर रिसीव कर रहे हो तो आपके पास एक आईपी एड्रेस का असाइनमेंट होना ज़रूरी है। तो ये भी सही है। तो इसका मतलब ये है ऑल और करेक्ट, ऑप्शन डी आपका सही है। क्लियर है? चलिए अब अगला देख लेते हैं। In which case of an email happens, प्रायः ईमेल किस केस में होती है? तो मैं देखो आपको मैं पहले बता दूं कि ईमेल जो है हर केस में लिखी जा सकती है, ईमेल केस सेंसिटिव नहीं है। इसको आप अगर आप जब आप बनाएं तो अगर आप उसको स्मॉल लेटर में लिख रहे हो तो आप वापस कभी आपको ऐसा नहीं कि जब आप उसे यूज करोगे तो आप स्मॉल लेटर में ही यूज करोगे, आप उसे कैपिटल लिख के भी यूज कर सकते हो। आपने कैपिटल बनाई हो तो आप इसको, इसको स्मॉल लिख के भी यूज कर सकते हो। लेकिन मेनली आपने भी देखा है, हमने भी देखा है, ज़्यादातर जो होता है वो ईमेल हमेशा किस लेटर में होती है, लोअर केस में होती है। ठीक है, तो सी वाला ऑप्शन सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number eighteen, what is the maximum character limit for a tweet on Twitter? Twitter पर किसी ट्वीट के लिए अधिकतम अक्षर सीमा क्या है? ट्विटर पर जब आप किसी को कुछ ट्वीट कर रहे हो तो जो आप उसमें मैसेज टाइप कर रहे हो ट्वीट करने के लिए, उसमें आप मैक्सिमम कितने कैरेक्टर टाइप कर सकते हो? ठीक है, तो देखिए ऑप्शन क्या है, hundred character, one forty, two forty and three twenty. तो मैं आपको पहले बता दूं कि इसका जो सही आंसर है वो है टू एट्टी। टू एट्टी कैरेक्टर्स उसमें मैक्सिमम टाइप किए जा सकते हैं। इसके पहले जो लिमिट थी वो थी वन फोर्टी, पर अभी जो है वो सही हो गई आपकी, बढ़ के टू एट्टी हो गई, बिल्कुल डबल हो गई उसकी। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, what is B to B? B to B किसका क्वेश्चन है? ई कॉमर्स का। और ई कॉमर्स में मैंने आपको कितने टाइप पढ़ाए हैं? B to B, B to C, C to B and C to C. तो उस बी टू बी का फुल फॉर्म क्या होता है? Basic to business, business to business, both of these, none of these. ठीक है, तो इसका सही आंसर है बेसिक टू वो बिजनेस टू बिजनेस। क्या है? बिजनेस टू बिजनेस। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, the following is an example of PAN. निम्न में से पैन का एक उदाहरण है। यहाँ पे पैन कौन सा है? पैन मतलब सबसे छोटा नेटवर्क, पर्सन एरिया नेटवर्क, वो वाला पैन नहीं। तो पैन क्या होता है? सबसे छोटा नेटवर्क होता है, है ना। इनमें से कौन सा पैन का एग्जाम्पल है? Hotspot, Bluetooth, internet, all of these. ठीक है, तो पैन की रेंज क्या होती है, ये भी मैंने आपको बताई थी, टेन मीटर।
ठीक, तो पैन का इसमें जो एग्जाम्पल है वो है ब्लूटूथ। ठीक, यहाँ पे हॉटस्पॉट नहीं होगा, अगर यहाँ वाईफाई होता तो इसका वो भी आंसर हो सकता था। Internet नहीं होगा क्योंकि Internet तो पूरी दुनिया में छाया हुआ है, तो ये भी गलत है। ऑल ऑफ दिस तो गलत है ही है। तो इसका सही आंसर है ब्लूटूथ। ऑप्शन कौन सा सही है इसका? बी ऑप्शन सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। An identifier that sends and receives information across the internet is called. एक पहचान करता जो Internet पर सूचना भेजता और प्राप्त करता है कहलाता है। तो मैंने आपको ये बताया है कि आइडेंटिटी कौन है Internet पे, कंप्यूटर्स की आइडेंटिटी कौन है। अभी बिल्कुल ये क्वेश्चन हुआ था। तो कंप्यूटर्स की आइडेंटिटी आप जानते हैं, आईपी एड्रेस की आइडेंटिटी है, WWW तो नहीं है, नेटवर्क भी नहीं है, यूआरएल भी नहीं है। सही आंसर क्या है? आईपी एड्रेस। कभी भी अगर आइडेंटिटी पहचानकर्ता की बात आ जाए तो उसका सही आंसर हमेशा क्या होता है? आईपी एड्रेस। ठीक है, आईपी एड्रेस मतलब internet protocol address. Error is also called, error त्रुटि को डैश भी कहते हैं। एरर मतलब क्या? जैसे हम लोग कहते हैं ना सर्वर एरर आ रहा है, एरर आ रहा है, चल नहीं रहा है, ये वो, तो उस एरर को और क्या कह सकते हैं? ठीक है, तो एरर को bug, debug, cursor, icon, error, error को दूसरा और कह सकते हैं बग। क्या कह सकते हैं? बग। बग मीन्स भी त्रुटि होता है। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। People who write content for a blog, व्यक्ति जो ब्लॉग के लिए कंटेंट लिखते हैं, वो पर्सन्स जो ब्लॉग के लिए कंटेंट लिखते हैं, मतलब जो ब्लॉगिंग करते हैं, उनको क्या कहा जाता है? उनको क्या कहा जाता है? ब्लॉग, ब्लॉगोस्फीयर, ब्लॉगर, ब्लॉगिंग। तो उन्हें क्या कहा जाएगा? ब्लॉगर। जैसे क्लियर है, जो टीच करता है वो टीचर है ना, तो जो ब्लॉग बनाता है वो ब्लॉगर हो गया। क्लियर है? इसमें देखो क्या होता है, ब्लॉगर क्या बनाते हैं, देखिए ब्लॉगर करते हैं ब्लॉगिंग, ठीक है, और ब्लॉगिंग करके वो क्या बनाते हैं? ब्लॉग, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Micro blogging is an example of which. Micro blogging इनमें से किसका एग्जाम्पल है? तो आपको बता दें माइक्रो ब्लॉगिंग ट्विटर का भी एग्जाम्पल है और फेसबुक का भी एग्जाम्पल है। तो इसका सही आंसर होगा बोथ ए एंड बी। क्या होगा? Both A and B. चलिए अगला देखते हैं। At the rate is use to add dash in an email address. Email address में एट द रेट का उपयोग किसको ऐड करने के लिए होता है? Email address में एट द रेट का यूज किसको ऐड करने के लिए किया जाता है? ठीक है, तो जैसे email address देखो कुछ इस तरीके का होता है, जैसे मान लिया A B C at the rate Gmail dot com. अब आप बताइए एट द रेट किसके लिए यूज किया जा रहा है? ये तो डोमेन नेम ही है, ठीक है, इसमें क्या ऐड करने के लिए एट द रेट का यूज किया जा रहा है? क्या ये ऐड करने के लिए किया जा रहा है? यूजर नेम। क्या? यूजर नेम।
ठीक है, तो क्या इसका सही आंसर हो जाएगा? यूजर नेम। क्लियर है? ऑप्शन इसका ए जो है वो आपका सही रहेगा। चलिए, एग्जाम्पल ऑफ रीडिंग और learning a subject with the help of internet. Internet की मदद से किसी विषय को पढ़ना या सीखना क्या कहलाता है? ठीक है, learning, e learning, social study, none of the. इसमें जो लोग गलती करते हैं वो क्या करते हैं, वो सोशल स्टडी लगा देते हैं। ठीक है, लेकिन आपको क्या लगाना है? ई लर्निंग। क्या लगाना है? ई लर्निंग। जहां पे अगर ई का अगर कोई पूछ दे कि ई क्या होता है तो उसको बता देना ई मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक। इंटरनेट पे कभी भी अगर ई लिखा हो, e commerce, e governance, e learning, तो इसका मतलब होता है क्या? इलेक्ट्रॉनिक। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, what does S M T P signify? S M T P क्या दर्शाता है? एस एम टी पी का फुल फॉर्म क्या है? तो मैंने आपको पहले बताया है कि एस एम टी पी जो होता है वो एक प्रोटोकॉल है जो कि ईमेल भेजने के लिए यूज किया जाता है। ईमेल में हमेशा एस एम टी पी प्रोटोकॉल का यूज होता है। ठीक है, server mail transfer protocol, simple mail transfer protocol, small mail transmission protocol, all of these. तो इसका जो सही आंसर है वो है simple mail transfer protocol. Option कौन सा सही है? बी वाला ऑप्शन इसका सही है। चलिए, many social media sites and services provide dash for valid account verification. कई सोशल मीडिया साइट और सेवाएं वैध खाता सत्यापन के लिए प्रदान करती। क्या सत्यापन के लिए प्रदान करती है? आप भी सोशल मीडिया यूज करते हो, सोशल मीडिया पे मतलब कुछ आपके लिए कुछ अच्छी वेरिफिकेशन के लिए उसको बार बार वेरीफाई करें तो वैध जो एक वैलिड आपका वेरिफिकेशन होता है उसके लिए वो क्या यूज करते हैं? क्या सोशल मीडिया साइट पे रेटिना स्कैनिंग करते? नहीं, हम लोग रोज सोशल मीडिया साइट जब यूज करते हैं तो क्या हम लोग रेटिना को अपने स्कैन करते हैं? फिंगरप्रिंट स्कैनिंग नहीं, कैप्चा नहीं, कैप्चा तो कोई भी एंटर कर देगा सही। तो सही आंसर इसका क्या होता है? Two step verification. Many social media sites double step verification का यूज करते हैं एक अच्छे वेरिफिकेशन के लिए, वैलिड वेरिफिकेशन के लिए। जैसे आप देखते हो जब हम अपनी मेल आईडी को किसी दूसरे सिस्टम में लॉगिन करते हैं तो होता क्या है कि उसमें हम सबसे पहले हम क्या करते हैं, उसमें अपनी आईडी डालते हैं, उसके बाद इसमें हम पासवर्ड डालते हैं। तो जैसे ये पासवर्ड आप डालते हैं, ये क्या आप कर देते हैं, फर्स्ट स्टेप वेरिफिकेशन तो आप कर देते हैं, मतलब वन स्टेप वेरिफिकेशन तो आप पासवर्ड डाल के कर देते हैं। उसके बाद लेकिन क्या होता है, जीमेल उसमें एक कोड देता है, वो कोड आपके फोन पे भी भेजता है, वहां से आपको अपने फोन से उस कोड को वेरीफाई करना होता है। तो ये चीज क्या हो गई, टू स्टेप वेरिफिकेशन, दोबारा से आपको फिर से वो वेरीफाई कर रहा है, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
WordPress, TypePad and Expression Engine can all be used for. WordPress, TypePad और एक्सप्रेशन इंजन सभी का उपयोग किसके लिए किया जाता है? ठीक है, तो ये क्या है? Blogging, word processing, peer to peer file sharing and none of these. तो देखिए वर्डप्रेस, पहले मैं आपको बता दूं कि वर्डप्रेस, टाइपपैड और एक्सप्रेशन इंजन जो है ये सारे क्या हैं, सॉफ्टवेयर हैं, और इन सॉफ्टवेयर का यूज ब्लॉगिंग करने के लिए किया जाता है। किसके लिए किया जाता है? ब्लॉगिंग करने के लिए। कौन सा ऑप्शन सही है? ए। चलिए अगला देखते हैं, television broadcasting is an example of, क्या है? इसको एक बार आप अवॉइड करिएगा, ठीक है। Television broadcasting is an example of, television broadcasting किसका एग्जाम्पल है? क्या, क्या ऑप्शन है? Half duplex, full duplex, simplex, simplex and full. तो मैं आपको देखो सबसे पहले बता दूं कि जैसे दो चीजें हैं, एक तो है हाफ, सॉरी हाफ डुप्लेक्स, एक है फुल डुप्लेक्स, ठीक है। अब देखिए हाफ डुप्लेक्स वो चीजें होती हैं जो कि क्या होती हैं, वन वे, जब कम्युनिकेशन वन वे हो रहा होता है जिसमें, उसको कहते हैं half duplex. One way communication, one way, जब एक ही जैसे, जैसे अभी मैं पढ़ा रही हूँ, मैं बोल रही हूँ, पर उधर से कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, तो ये क्या हो गया, वन वे कम्युनिकेशन। तो ये मेरा क्या हुआ, हाफ डुप्लेक्स। बहुत अच्छा एग्जाम्पल है हाफ डुप्लेक्स का। अभी जो ये क्लास चल रही है कि अभी मैं क्लास ले रही हूँ, उधर से कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, this is called one way communication, this is called half duplex. और फुल डुप्लेक्स क्या होता है, जब टू वे कम्युनिकेशन होता है। क्या होता है, टू वे कम्युनिकेशन। मान लिया अभी यही क्लास लाइव हो जाए, ठीक है, और उधर से साथ में आपका रिस्पॉन्स आ रहा हो, तो ये क्या हो जाएगा, टू वे कम्युनिकेशन हो जाएगा। या फिर किसी ऑफलाइन क्लास में हम पढ़ रहे हो, मैं पढ़ा रही हूँ और आप पढ़ रहे हैं, तो भी क्या हो जाएगा, two way communication, full duplex. तो इसका मतलब अब आप बताइए कि टेलीविजन किसका एग्जाम्पल है, वन वे कम्युनिकेशन में क्या क्या आएगा फिर? देखिए रेडियो भी आपका वन वे कम्युनिकेशन में आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? इसके बाद टेलीविजन भी आएगा, न्यूज़पेपर भी इसी में आएगा, है ना। तो टेलीविजन क्या हो गया फिर, हाफ डुप्लेक्स। क्या है, हाफ डुप्लेक्स। क्लियर है? चलिए अब आगे देख लेते हैं, which of the following is a web server. इनमें से कौन सा एक वेब सर्वर है? तो देखिए server, browser, website, web page मैंने आपको सारे पढ़ाए हैं Internet की क्लास में। तो अपाचे क्या है, एक वेब सर्वर है। ऑप्शन डी इसमें आपका सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, H T T P colon slash slash W W W dot Google dot com is an example of. ये किसका एग्जाम्पल है? इस तरीके से क्या लिखा होता है? ये क्या एक यूआरएल है, एन एक्सेस कोड है, एन प्रोटोकॉल है और ब्रॉडबैंड है। तो ये क्या है, यूआरएल है। किसी भी वेबसाइट का जो एक ये एड्रेस दिया होता है ना, वेबसाइट के एड्रेस को कहा जाता है यूआरएल। क्या कहा जाता है, यूआरएल। चलिए अगला क्वेश्चन है, what is a uniform resource locator. उसी देखिए, उसी यूआरएल की यहाँ पे फुल फॉर्म दी हुई है कि यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर क्या होता है। यूआरएल की फुल फॉर्म आपको मिल गई, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। इसकी जो पहले फुल फॉर्म हुआ करती थी स्टार्टिंग में वो थी यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर, पर अब चेंज होके क्या हो गई, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। वो क्या है तो मैंने आपको बताया है अभी यूआरएल क्या होता है। और हार्डवेयर नहीं, ये तो गलत है, और सॉफ्टवेयर प्रोग्राम नहीं। Address of a document और अ वेब पेज, मैंने आपको अभी यही बताया कि किसी भी वेब पेज, किसी भी डॉक्यूमेंट का ये जो एड्रेस होता है वेबसाइट का, उसको कहते हैं हम यूआरएल। तो कौन सा ऑप्शन हमारा सही है, सी। ठीक है, ऑल ऑफ द अबव हमारा गलत है। चलिए आगे देखते हैं अगला question, what is the purpose of the live feature on Instagram. Instagram पर लाइव फीचर का क्या मतलब होता है, ठीक है, तो देखिए क्या मतलब होता है, to schedule post, post schedule करना क्या उसका फीचर होता है? नहीं। टू क्रिएट पोस्ट, पोल्स नहीं। To share live videos broadcast, live videos broadcast करने के लिए लाइव फीचर यूज होता है? हाँ, यही सही आंसर है। टू एडिट इमेजेस नहीं। ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? सी वाला। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आप देख लेते हैं। Electronic mail address is made up of, electronic mail मतलब ईमेल बना होता है, कितने पार्ट में बना होता है ईमेल? तो देखिए अभी जैसे मैंने आपको बताया था कि ईमेल कुछ इस तरीके से होती है, A B C at the rate Gmail dot com, ये एक मेल आईडी है। अब आप बताइए इसमें कितने पार्ट हैं? एक तो ये पार्ट है यूजर नेम, और एक क्या हो गया डोमेन नेम। क्या है ये? डोमेन नेम। ठीक, अब ये एट द रेट तो ये सेपरेटर है, तो इसके पार्ट कितने हो गए? दो, यूजर नेम और डोमेन नेम। तो ईमेल आईडी हमेशा दो पार्ट में मिलके बनी होती है। अगला क्वेश्चन है, the Telegram is an example of, इनमें से टेलीग्राम किसका एग्जाम्पल है? Social site, instant messaging, web browser, none of this. इसमें ज्यादातर लोग क्या करते हैं, सोशल साइट लगा के चले आते हैं, पर ये सही आंसर नहीं है इसका। सोशल साइट तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि सोशल साइट्स तो हमेशा वो होती हैं जिसपे आप जिनको नहीं जानते हैं वो पर्सन भी आपको मिलेंगे, जो एक सोशल ही है, जिसपे आप जिसको जाने ना जाने आपको सारे पर्सन वहां पे मिलते हैं, जिनका नंबर है नहीं है उनसे कोई मतलब नहीं। ठीक है, पब्लिक प्लेस पर टेलीग्राम और व्हाट्सएप हमारा वो है जब हमें हमारे पास जिनके नंबर होते हैं हम सिर्फ उन्हीं लोगों से कांटेक्ट करते हैं इस पे, है ना। इस पे हमें कोई पब्लिकली लोग नहीं मिलते जिनका नंबर नहीं वो भी मिल जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं होता। तो इसीलिए टेलीग्राम जो है ये होता है इंस्टेंट मैसेजिंग। क्या होता है? इंस्टेंट मैसेजिंग। कौन सा ऑप्शन सही है? बी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, by which one LAN connected to another LAN. किसकी मदद से आप एक लैन को दूसरे लैन से कनेक्ट कर सकते हैं? देखिए आपको हम बताते हैं, जैसे कि हमारे पास ये दो लैन है, एक ये लैन है इसमें कुछ इस तरीके से सिस्टम कनेक्ट है, एक ये लैन है इसमें कुछ इस तरीके से सिस्टम कनेक्ट है। ठीक है, अब इन दोनों लाइन को हमें यहाँ पे क्या करना है, ज्वाइन करना है, ऐड करना है इनको हमें यहाँ पे। तो इन दोनों लाइन को एक साथ जोड़ने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? मॉडम नहीं हो सकता क्योंकि मॉडम तो सिग्नल कन्वर्ट करने के लिए होता है, हब नहीं हो सकता क्योंकि हब तो एक सर्वर के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। राउटर तो नहीं हो सकता क्योंकि वाईफाई के लिए यूज होता है। तो इसके लिए क्या यूज होता है? ब्रिज। इसका सही आंसर है ब्रिज। गाइस ऐसे क्वेश्चन जरूर याद कर लेना, networking से ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं कि ब्रिज का यूज किया जाता है दो लाइन को एक साथ कनेक्ट करने के लिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, what is the full form of RDS? RDS की फुल फॉर्म क्या होती है? Remote desktop server, reboot desktop services, remote desktop services, none of these. इसका सही आंसर है रिमोट डेस्कटॉप सर्विसेज। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वाईफाई की फुल फॉर्म क्या है? Full form of WiFi. WiFi की फुल फॉर्म क्या होती है? Wireless fidelity, wireless facility, wireless file, wired fidelity. तो इसका सही आंसर है वायरलेस फिडिलिटी। आप जरूर याद करें ना, वाईफाई की फुल फॉर्म क्या होती है? Wireless fidelity. अगला क्वेश्चन है, the transmission of a file to our computer from the internet call. Internet से किसी फाइल को हमारे कंप्यूटर तक भेजना कहलाता है। तो देखिए मैं आपको बता दूं, फॉर एग्जाम्पल ये Internet है, क्या है ये? Internet. इससे क्या हो रहा है कि ये हमारा एक कंप्यूटर है, कंप्यूटर वन, ठीक, ये हमारा दूसरा कंप्यूटर है, ठीक, कंप्यूटर टू। इससे हम कोई चीज लेके आ रहे हैं, क्या कर रहे हैं हम? कोई चीज लेके आ रहे हैं Internet से, और इस कंप्यूटर से हम Internet पे कोई चीज भेज रहे हैं। तो समझना होता क्या है, Internet से जब हम कोई चीज लेके आ रहे हैं, ठीक है, तो उसे हम हमेशा कहते हैं डाउनलोडिंग। क्या कहते हैं? डाउनलोडिंग। जब Internet से हम कोई चीज लेके आते हैं तो हमेशा वो कहलाती है डाउनलोडिंग। और जब Internet पे हम कोई चीज भेज रहे होते हैं अपने सिस्टम से, तो उसे हम कहते हैं अपलोडिंग। क्या कहते हैं? अपलोडिंग। अपने कंप्यूटर से Internet पे किसी फाइल को भेजना अपलोडिंग, और Internet से किसी फाइल को लेके आना डाउनलोडिंग। तो इसका सही जो आंसर होगा, Internet से किसी फाइल को हमारे कंप्यूटर पर भेजना, Internet से किसी फाइल को हमारे कंप्यूटर पर भेजना क्या कहलाएगा? डाउनलोडिंग। क्या होगा? डाउनलोडिंग। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Which file can't be uploaded to Digilocker? इनमें से Digilocker पर कौन सी फाइल अपलोड नहीं होती? तो पहली बात तो बता दें Digilocker क्या है, गवर्नमेंट ने एक स्कीम ऐसी निकाली, एक ऐसा सॉफ्टवेयर है, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप अपने डॉक्यूमेंट्स को सेव करके रख सकते हो। सेव करके रखने का मतलब ये है कि जैसे कहीं पे अगर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है, वहाँ पे अगर आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट मंगाए गए हैं तो आप उन सारे डॉक्यूमेंट को अपने Digilocker में डाउनलोड करके रख लीजिए एज अ सॉफ्ट कॉपी। जहाँ पे आपके ओरिजिनल फिजिकल डॉक्यूमेंट मांगे जाएंगे वहाँ पे आप एक Digilocker वाले डॉक्यूमेंट अपने फ़ोन में दिखा दीजिए, वो आपका क्या होगा, एज ओरिजिनल वेरीफाई किया जाएगा। ठीक है, तो Digilocker में पीडीएफ, जेपीजी, पीएनजी ये तीनों ही तरीके की फाइल को क्या किया जाता है, अपलोड किया जा सकता है, पर एमपी फोर की फाइल को उसमें अपलोड नहीं किया जा सकता। तो इसका जो, इसका जो सही आंसर है वो है एमपी फोर, सॉरी, तो इसका जो सही आंसर है वो है एमपी फोर। एमपी फोर फाइल को उसमें अपलोड नहीं किया जा सकता। चलिए अगला देख लेते हैं अब। Maximum which size documents can be uploaded in Digilocker. Digilocker में अधिकतम कितने साइज का डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं? हर एक डॉक्यूमेंट का मैक्स कितना साइज होना चाहिए? बीस, दस, पंद्रह, पच्चीस। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा दस एम बी। आप उस पर दस एम बी तक का मैक्स डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, forty three number, what is the meaning of I M E I? I M E I का क्या अर्थ है? तो जैसे हम जानते हैं कि हमारे फ़ोन में एक यूनिक नंबर होता है, उसका, उसको हम कहते हैं I am I number, उससे हमारे फ़ोन को ट्रैक किया जा सकता है। उस I am आई की फुल फॉर्म पूछी है और ये पहले भी एग्जाम में पूछ चुके हैं। Internet mobile equipment identity, international mobile equipment identity, international module equipment identity और ऑल ऑफ दीज. तो इसकी सही जो फुल फॉर्म होगी वो होगी इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी, और इसको लोग गलत कर देते हैं Internet मोबाइल लगा के, बल्कि क्या होती है international mobile equipment identity. Clear है? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which social media platform is known for its character limit in bio description? कौन सा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जीवनी विवरण में अपने वर्ण सीमा के लिए जाना जाता है? कौन सा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ऐसा है कि जिसमें जब आप बायो फिल कर रहे हो अपना, तो बायो में एक कैरेक्टर लिमिट होती है? फेसबुक, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन, ट्विटर। ठीक है, तो इसका सही आंसर है इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम के बायो में एक कैरेक्टर्स की लिमिट होती है। क्लियर है? चलिए, each computer on a network is recognised by a unique. Network पर प्रत्येक कंप्यूटर को एक अद्वितीय द्वारा पहचाना जाता है। किसके द्वारा पहचाना जाता है? IP address, H T T P, H T T P S, W W W. तो किसके द्वारा पहचाना जाएगा? आईपी एड्रेस। एच टी टी पी क्या है? हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल और World Wide Web. ठीक है, लेकिन इसको किसके द्वारा पहचाना जाता है? आईपी एड्रेस के द्वारा। ये क्वेश्चन दो तीन बार बराबर कुछ ना कुछ चेंज होके आ रहा है। ठीक, what is the full form of H T M L? H T M L का फुल फॉर्म क्या है? High transfer machine language, high transmission markup language, hyper text markup language, hyper media markup language. तो इसका जो सही आंसर है वो है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। कौन सा ऑप्शन सही है? सी ऑप्शन सही है। चलिए अगला question, a set of rules followed by each computer present on a network is called. Network पर मौजूद प्रत्येक कंप्यूटर द्वारा पालन किए जाने वाले नियमों के समूह को क्या कहते हैं? तो मैंने आपको ये बताया है कि Internet पे जो नियमों का समूह होता है, जो होता है सेट ऑफ रूल्स, ठीक है, उसको कहते हैं, क्या कहते हैं? प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल को, को कहा जाता है Internet पे सेट ऑफ रूल्स। ठीक है, तो इसमें जो सही आंसर है वो है डी, प्रोटोकॉल्स। क्लियर है, क्या है? प्रोटोकॉल्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Inventor of W W W, W W W के इन्वेंटर कौन है, किसने WWW बनाया है? तो देखिए Bill Gates, Lee N Fong, Tim Berners Lee, Tom Berners Lee. तो इसका सही आंसर है Tim Berners Lee. W W W बनाया है टिम बर्नर्स ली ने 1989 में। और इन्होंने क्या क्या बनाया है? एक तो इन्होंने WWW भी बनाया जैसा आप जानते हैं, दूसरा इन्होंने एच टी एम एल भी बनाया है। क्या बनाया? एच टी एम एल। ये कब बनाया? 1991 में। कब बनाया? 1991 में। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Question number 49, what is the purpose of the BCC field in an email? Email में BCC फील्ड का उद्देश्य क्या है? मैंने आपको पहले बताया कि BCC क्या होता है। A blind carbon copy, a blank carbon copy, black, वो backward carbon copy and business contact copy. तो इसका जो सही आंसर है वो है blind carbon copy, A. Clear है? चलिए अगला देख लेते हैं। What does UTS means? UTS का मतलब क्या होता है? Unreserved tracking system, unreserved ticketing system, unreserved transfer system, unreserved, unreserved ticketing, ticketing schedule. तो इसका सही आंसर जो है वो है अनरिजर्व्ड टिकटिंग सिस्टम। कौन सा ऑप्शन सही है? बी वाला। अब देखिए अगला जो क्वेश्चन है वो है what does AI stand for? AI की फुल फॉर्म क्या होती है? Automated intelligence, advance intelligence, artificial intelligence, algorithmic intelligence. तो आपको पता है एआई की फुल फॉर्म होती है, क्या होती है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। इसका नाम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्यों है? क्योंकि ये क्या है, एक ये कोई नेचुरल इंटेलिजेंस नहीं है, ये ह्यूमंस ने बनाई हुई होती है। तो ये एक ऐसी इंटेलिजेंस है जो कि ह्यूमंस के दिमाग पे काम करती है, इसीलिए इसको कहा जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What does, what is the purpose of the CC field in email? Email में सीसी फील्ड का उद्देश्य क्या होता है? तो जैसे मैंने आपको अभी बताया था कि बीसीसी मतलब होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी और ऐसे ही सीसी का मतलब होता है कार्बन कॉपी। क्या होता है? कार्बन कॉपी, कार्बन कॉपी और ब्लाइंड कार्बन कॉपी। ठीक है, ये क्वेश्चन भी कई बार पूछे जा चुके हैं, तो इसको आप अच्छे से याद कर लेना। अगला है what is the full form of W three C? W three C की फुल फॉर्म क्या होती है? और फुल फॉर्म हमेशा इसी तरीके की पूछी जाएंगी, जो बहुत कॉमन फुल फॉर्म है वो बहुत कम पूछी जाती है। World wide web communication, world wide web cyber, world wide web consortium, world wide web consortium. ठीक है, तो देखिए ये है वर्ल्ड वेब वाइड, तो ये तो है नहीं, वर्ल्ड वाइड वेब कम्युनिकेशन तो है नहीं, वर्ल्ड वाइड वेब साइबर भी नहीं है, और ये तो देखिए वर्ल्ड वाइड वेब की ही यहाँ पे फुल फॉर्म गलत है, वर्ल्ड वेब वाइड लिखा है, तो इसका मतलब क्या है, ये भी गलत है। तो इसका सही फुल फॉर्म है वर्ल्ड वाइड वेब कंसोर्टियम। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है Dash that contains billions of the documents in the form of web pages is one of the most popular service on the internet. ऐसा क्या है जिसमें web पेजों के रूप में अरबों दस्तावेज शामिल है या Internet पर सबसे लोकप्रिय सेवाओं में से एक है? अब बताओ Internet पर बिलियंस डॉक्यूमेंट्स किस पे सेव हैं? ये मैंने आपको पहले पढ़ाया हुआ है, ठीक है। तो वो किस पे सेव है? Web Internet तो कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। टेलनेट तो प्रोटोकॉल है, एफटीपी तो प्रोटोकॉल है, तो क्या बचा? Web. Web एक ऐसी चीज है जिसपे क्या है, अरबों डॉक्यूमेंट्स क्या है हमारे वहाँ पे सेव है, जो, जो हम अब किसी भी web ब्राउजर की मदद से एक्सेस करते हैं। Web का मतलब जैसे W W W, world wide web, इस तरीके से, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा वो है I R C T C is, I R C T C क्या है? ठीक है, तो I R C T C क्या है? Plastic money, email service provider, railway service provider और ई वॉलेट। तो इसका सही आंसर है रेलवे सर्विस प्रोवाइडर। IRCTC क्या है? Railway service provider. IRCTC की मदद से आप उसका ऐप इंस्टॉल करके या फिर आप उसको डायरेक्ट लॉगिन करके आप उस पर अपना ट्रेन देख सकते हो कि किसमें कितनी सीट्स हैं, आप उसमें टिकट अपनी बुक कर सकते हो, कैंसिल कर सकते हो, ये सारी चीज़ें आप आईआरसीटीसी के थ्रू कर सकते हो, ठीक है। ऑनलाइन सर्विस है रेलवे की। और आपको एक चीज़ और बता दें कि आईआरसीटीसी की फुल फॉर्म भी बहुत बार पूछी जाती है, तो मैं, मैं आपको ये भी बता दूं, इसको आप अपने पास ज़रूर नोट कर लीजिएगा। Indian railway catering tourism corporation, ठीक है, Indian railway catering tourism corporation किसके फुल फॉर्म है? आईआरसीटीसी की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 57, a software program that is used to view web pages is called. एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम जिसका उपयोग web पेजेस को देखने के लिए किया जाता है, किसका प्रयोग किया जाता है? Web पेज किससे देखे जाते हैं? साइट से, होस्ट से, लिंक से या ब्राउजर से? किससे देखे जाते हैं? तो web browsers हमेशा क्या होते हैं? वो web ब्राउजर किसकी मदद से देखे जाते हैं? Web पेजेस web ब्राउजर की मदद से, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन है what does spam refer to in the context of email. Email के संदर्भ में स्पैम का क्या अर्थ है? Email के संदर्भ में स्पैम का क्या अर्थ है? स्पैम क्या होता है? ठीक है, तो स्पैम क्या है? देखिए हमेशा क्या होता है, इस, ये क्वेश्चन में बहुत गलतियां होंगी। क्यों होंगी? आपको क्या लगेगा कि स्पैम की कौन सी फुल फॉर्म है? Special priority automatic mail, send process archive manage, sensitive personal account management. ये तीनों ही क्या बता रही है? स्पैम की एक ये क्या बता रही है? Full form. लेकिन मैं आपको बता दूं कि स्पैम कोई फुल फॉर्म ऐसी नहीं है। स्पैम क्या है?
Unsolicited, unsolicited, unsolicited bulk email, unsolicited bulk email, ऐसे मैसेजेस, ऐसे email जो आपके डेटा को, आपके सिस्टम को किसी भी तरीके से हैक करना चाहते हैं, सिस्टम में वायरस पहुंचाना चाहते हैं, तो इस तरीके के जो मेल होते हैं, अनचाहे मेल, उनको कहा जाता है स्पैम। ये तीनों ही ऑप्शन ऊपर के गलत हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, what does V R mean? We are का फुल फॉर्म क्या होता है? Virtual response, vocal ratio, virtual reality, vital response. तो इसका सही आंसर है वर्चुअल रियलिटी। We are और ए आर दो होते हैं, वर्चुअल रियलिटी और एक ऑगमेंटेड रियलिटी। क्या? ऑगमेंटेड रियलिटी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, to join the internet the computer has to be connected to a, internet से जुड़ने के लिए कंप्यूटर को किस डैश से कनेक्ट करना होगा? Internet से आप तभी जुड़ पाएंगे जब आप अपने कंप्यूटर को किससे कनेक्ट करेंगे? Internet आर्किटेक्चर बोर्ड नहीं भाई, Internet सोसाइटी नहीं, internet service provider, different computer, different computer से कनेक्ट करके क्या आप Internet यूज कर लेंगे? नहीं, ठीक है, तो ये भी नहीं। तो इसका मतलब क्या है कि आप किसी Internet सर्विस प्रोवाइडर से कनेक्ट होंगे, किसी सर्विस प्रोवा-, सर, Internet सर्विस प्रोवाइडर की मदद से ही आप Internet से कनेक्ट हो सकते हैं। आपके पास एक सर्विस प्रोवाइडर होना चाहिए। सर्विस प्रोवाइडर मतलब क्या, जैसे हमारे पास सर्विस प्रोवाइडर होता है फ़ोन में जियो, जियो जब होता है तभी हम किससे कनेक्ट हो पाते हैं? Internet से, ठीक है। तो सर्विस प्रोवाइडर कुछ भी हो सकता है, जियो भी हो सकता है, बी एस एन एल भी हो सकता है, ये सारे क्या होते हैं? सर्विस प्रोवाइडर होते हैं, ठीक है। चलिए अगला देख लेते हैं आप, devices that are used to transmit data over telecommunication lines. ऐसी डिवाइस जिसका प्रयोग टेलीकम्युनिकेशन लाइनों पर डेटा ट्रांसमिट करने के लिए किया जाता है, ठीक है। Drives, platform, modem, all of these. तो मैं आपको बता दूं कि मॉडम का प्रयोग किया जाता है टेलीकम्युनिकेशन लाइन पे डेटा को ट्रांसफर करने के लिए। मॉडम क्या होता है, मैं मॉडम के आपको फुल फॉर्म भी बता दूं जो कि बहुत पूछी जाती है। मॉडम की फुल फॉर्म होती है मॉड्यूलेटर, ठीक है, जहां पे अगर देखो इस तरीके से अगर मॉडम लिखा है, ठीक है, तो एमओ का मतलब होता है मॉड्यूलेटर और डीईएम का मतलब होता है डीमॉड्यूलेटर, मॉड्यूलेटर एंड डीमॉड्यूलेटर। और क्वेश्चन इस तरीके से भी बनता है कि मॉड्यूलेटर डी डी डीमॉड्यूलेटर का शॉर्ट फॉर्म क्या है, तो आपको बताना होगा मॉडम। मॉडम का फुल फॉर्म पूछ दिया जाए तो मॉड्यूलेटर एंड डीमॉड्यूलेटर। ये क्या करते हैं, ये सिग्नल्स को कन्वर्ट करते हैं analogue to digital, digital to analogue. ये हमने सब फंडामेंटल की क्लासेस में पढ़ा हुआ है। चलिए अगला देख लेते हैं, which protocol is used for internet working. Internet working के लिए किस प्रोटोकॉल का यूज किया जाता है? H T T P, P P P, T C P I P, S M T P. H T T P का मतलब होता है hyper text transfer protocol, ठीक है, और एस एम टी पी मैंने आपको पहले बताया है, तो इसका जो सही आंसर है वो है टी सी पी आई पी। क्या है? टी सी पी आई पी। जहां पे अगर बात की जाए टी सी पी की, तो टी सी पी की फुल फॉर्म होती है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। क्या होती है? ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। और अगर आईपी की बात की जाए तो आईपी की फुल फॉर्म होती है Internet प्रोटोकॉल। क्या होती है? Internet protocol. तो Internet पर क्या, Internet पर इंटरनेटवर्किंग के लिए आपको टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल क्या, क्या होता है, जरूरत पड़ता है, आप उसका यूज करते हैं। ठीक है, question number 63, can among a group of people by instant messaging. Instant messaging के द्वारा लोगों के समूह के बीच क्या-क्या हो सकता है? अगर आप इंस्टेंट मैसेजिंग का यूज कर रहे हैं, मान लीजिए अगर आप instant messaging means WhatsApp, Telegram, अगर आप इसका यूज कर रहे हैं तो फिर आप क्या कर सकते हैं चैटिंग में, क्या-क्या कर सकते हैं आप? आप एक तो देखिए चैटिंग कर लेंगे, फोटो भी शेयर कर लेंगे, वीडियो क्लिप भी आप शेयर कर सकते हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, आप ऑल ऑफ दीज कर सकते हैं। सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? डी, ऑल ऑफ दीज। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए एंड इसको क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा, थोड़ा क्वेश्चन बड़ा है लेकिन बहुत आसान है। And interconnected network exclusively used within organisation, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में एक इंटरकनेक्टेड नेटवर्क है, ठीक है, such as banking, business, firm, etcetera, that uses web technologies for sharing data over communi-, over information internally is called. जैसे बैंक, बिजनेस वगैरह में कोई ऐसा एक नेटवर्क यूज हो रहा है जो कि क्या होता है, जो इंफॉर्मेशन को इंटरनली सिर्फ अपने इंफॉर्मेशन को रिसीव कर रहा है और भेज रहा है, इंटरनली मतलब अंदर ही अंदर, ठीक है। जैसे एक कॉलेज है, एक कॉलेज के अंदर डेटा जो है अब सब अंदर अंदर ट्रांसफर किया जा रहा है, तो ऐसी सिचुएशन में उसको हम कौन सा नेटवर्क कहेंगे? जैसे बैंक में सब डेटा सिर्फ बैंक के अंदर ही अंदर सारा डेटा भेजा जा रहा है, कहाँ? सिर्फ इंटरनली अंदर ही अंदर भेजा जा रहा है, ऐसी टेक्नोलॉजी, ऐसी टेक्नोलॉजी का यूज हो रहा है, तो वो कौन सा नेटवर्क होगा? क्या प्रोटोकॉल होगा, इंट्रानेट होगा, Internet होगा, हाइपरटेक्स्ट होगा? तो देखिए प्रोटोकॉल का तो इससे कोई मतलब ही नहीं है। प्रोटोकॉल क्या है? सेट ऑफ रूल्स, तो ये तो बिल्कुल गलत हो गया है ना। अब देखिए अगला देख लेते हैं, Internet. Internet तो हो नहीं सकता क्योंकि Internet क्या है, ये तो पूरी किसमें है, पूरे वर्ल्ड में Internet का यूज किया जाता है, तो ये तो पॉसिबल नहीं है। हाइपरटेक्स्ट का इससे कोई मतलब नहीं है। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है, इंट्रानेट। इंट्रानेट मतलब होता है, क्या होता है इंट्रानेट का मतलब, एक सेकेंड, हाँ, इंट्रानेट का मतलब क्या होता है? कोई ऐसा नेटवर्क जो कि किसी भी किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अंदर ही अंदर जिसका यूज किया जा रहा है, ठीक है, उसको हम कहते हैं इंट्रानेट। ठीक, चलिए अगला उसके बाद में देख लेते हैं। A computer network that is used for controlled access from outside of an organization intranets is called. एक कंप्यूटर नेटवर्क जिसका उपयोग किसी संगठन के इंटरनेट के बाहर से नियंत्रित पहुंच, पहुंचने के लिए किया जाता है। देखो अभी हमने क्या किया बताया था कि किसी बिजनेस के अंदर जो नेटवर्क यूज होता है, किसी भी बिजनेस, कोई भी बैंक, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, कुछ भी होता है, उसके अंदर जो नेटवर्क यूज होता है वो क्या होता है? इंटरनेट। ठीक है, अब ऐसा नेटवर्क बताइए जो इंटरनेट की मदद से बाहर से जानकारी लेके आता है, मतलब जो एक इंटरनेट से दूसरे इंटरनेट की जानकारी को आप ना सेंड रिसीव करते हैं। ठीक है, तो उसको हम क्या कहते हैं? इंटरनेट से बड़ा होता है जो इंट्रानेट, फ्रेम, एक्स्ट्रानेट, आईएसपी। तो देखिए वो क्या होता है? एक्स्ट्रानेट। देखिए मैं आपको बता दूं, अगर इसको आप सीरीज में रखेंगे तो जैसे हम बताते हैं ना लैन मैन वैन, सेम इसी तरीके से अगर आप लैन कह रहे हो तो लैन को इंट्रानेट भी कहा जाता है। क्या क्या कहा जाता है? इंट्रानेट। क्यों? क्योंकि ये किसी भी एक किसमें, किसी ऑर्गेनाइजेशन, किसी कंपनी, किसी बिजनेस के अंदर यूज किया जाता है। अगर आप बात कर रहे हो मैन की, तो मैन को एक्स्ट्रानेट भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एक्स्ट्रानेट। चलिए एक सेकेंड, और अगर आप बात करते हो किसकी? वैन की, जो कि सबसे बड़ा है, तो उसको आप कहोगे इंटरनेट। इंटरनेट सबसे अच्छा एक एग्जाम्पल है वैन का। क्लियर है? इसी तरीके से आप इसको पुटअप करिएगा, ऐसे आप इसको याद कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन ये है, a world wide web contains billion of web pages. एक वर्ल्ड वाइड वेब में अरबों पेज होते हैं। ठीक है, ये तो एक स्टेटमेंट है। अब इसमें कुछ अंदर ऑप्शंस दिए गए हैं। Residing in several computers created using H T M L. ठीक है, वो वर्ल्ड वाइड वेब में जो और वो वेब पेज होते हैं वो किसके द्वारा बनाए गए होते हैं? एच टी एम एल के द्वारा, तो बी तो सही है। Residing in many computer system linked together using H T M L, कई सारे सिस्टम्स में लिंक होते हैं किसके द्वारा? एच टी एम एल के द्वारा, तो ये भी सही है। तो इसका मतलब क्या है? बोथ बी एंड सी हमारा सही हो जाएगा। सही आंसर क्या है? बोथ बी एंड सी। चलिए अगला question, question number 67, what is the maximum file size limit for attachment in many email services? कई सारी ईमेल सेवाओं में अनुलग्नकों के लिए अधिकतम फाइल आकार सीमा क्या है? मतलब मेल में आप मैक्सिमम कितने एमबी तक की फाइल भेज सकते हैं मेल करते टाइम अटैचमेंट में? 5, 10, 25, 50। तो इसका देखिए सही आंसर है 25 एमबी। ज़्यादातर जो मेल सर्विसेज हैं उसमें 25 एमबी तक की आप मेल भेज सकते हो फाइल। अब एक आध ऐसी है जैसे माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक, जो माइक्रोसॉफ्ट जो आउटलुक है उसमें 20 एमबी तक की फाइल भेजी जाती है, लेकिन मैक्सिमम जो मेल है, जो मेल सर्विसेज हैं उसमें 25 एमबी तक की भेजी जाती है। इसलिए इसमें क्या है कि ज़्यादातर की इसके बात की गई है कि लगभग कितने तक की भेजी जाती है।
The size of an IP address in IPv6 is, तो मैंने देखिए आपको ये आईपी एड्रेस पढ़ाए थे और मैंने आपको बताया था कि आईपी एड्रेस के अभी तक दो वर्जन आए हैं, IPv4 और IPv6। IPv4 जो होता है, जो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था, ये 32 बिट्स का होता है और IPv6 जो होता है वो 128 बिट्स का होता है। कितने का होता है? 128 बिट्स का। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Internet works on, internet किस पे काम करता है? Packet switching, circuit switching, both packet and circuit switching, data switching. तो Internet हमेशा काम करता है पैकेट स्विचिंग पे। इसका मतलब ये है कि Internet पे जब जो डेटा ट्रांसमिट होता है वो छोटे छोटे पैकेट्स में ट्रांसमिट होता है। हर एक पैकेट के ऊपर पर्टिकुलर आईपी एड्रेस लिखा होता है जिसको वो डेटा ट्रांसमिट होना होता है। ठीक है, तो इसी किस पे काम करता है? पैकेट स्विचिंग पे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 70, which social media platform is known for its character limit in post? कौन सा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पोस्ट में अपने वर्ण सीमा के लिए जमा, जाना जाता है? तो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि अगर आप बायोग्राफी की बात कर रहे हो, ये बायोग्राफी की बात नहीं कर रहा, अगर ये बात कहीं बायोग्राफी की होती तो इसका सही आंसर क्या हो जाता? इंस्टाग्राम। क्या होता है इसका? इंस्टाग्राम। तो ये बायोग्राफी की तो फिलहाल बात कर ही नहीं रहा है, ये किसकी बात कर रहा है कि जब आप पोस्ट कर रहे हो उसमें मैक्सिमम कैरेक्टर लिमिट। तो मैंने आपको ये चीज़ अभी थोड़ी देर पहले बताई थी कि ट्विटर में कैरेक्टर लिमिट होती है। ट्विटर में मैंने आपको अभी कितनी कैरेक्टर लिमिट बताई थी? 280, है ना। तो इसका मतलब इसका सही आंसर क्या है? ट्विटर। क्लियर है? क्वेश्चन किसी भी तरीके से आ सकता है, सिर्फ उतना भी पूछ सकते हैं और कैरेक्टर लिमिट भी पूछ सकते हैं और कितने कैरेक्टर हो सकते हैं वो भी पूछ सकते हैं। Which of the following is an popular email service provided by Microsoft? निम्न में से कौन सी माइक्रोसॉफ्ट द्वारा प्रदान की जाने वाली एक लोकप्रिय Email सेवा? माइक्रोसॉफ्ट को इसमें से कौन सी Email आईडी माइक्रोसॉफ्ट द्वारा डेवलप हुई है? जीमेल तो गूगल से हुआ है, याहू तो याहू से हुआ है, एप्पल मेल तो एप्पल का है, तो कौन बचा? आउटलुक। आउटलुक किसका है? माइक्रोसॉफ्ट का, माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं 72, what is the device commonly used for experiencing virtual reality? अब आभासी वास्तविकता का अनुभव करने के लिए आमतौर पर किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? वर्चुअल रियलिटी का को यूज करने के लिए, मतलब वर्चुअल रियलिटी के लिए किस डिवाइस का, यू, का, का यूज किया जाता है? ऑगमेंटेड रियलिटी ग्लासेस नहीं, ये तो हो ही नहीं सकता क्योंकि अभी बात वर्चुअल रियलिटी की हो रही है। स्मार्टफोन नहीं, ये ऑगमेंटेड रियलिटी में यूज होता है। ये किसमें यूज होता है? एआर में। और ये भी किसमें यूज होता है? एआर में। ठीक है, तो क्या बचा आपका? फिटनेस ट्रैकर्स, ये तो है नहीं, तो आपका सही आंसर है वीआर हेडसेट। मैंने आपको ये पहले पढ़ाया भी है कि वर्चुअल रियलिटी के लिए दो तरीके की डिवाइस यूज होती है। एक वीआर हेडसेट होता है जो हेड में ऐसे पहना जाता है, और ये क्या होता है, हैंड हेल्ड कंट्रोलर टाइप का होता है जो हाथ से पकड़ के ऐसे मूव किया जाता है। ठीक है, चलिए अगला क्या है, which of the following is not a common email folder. निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य ईमेल फोल्डर नहीं है, जो कि नॉर्मल ईमेल फोल्डर नहीं होता है। तो मेल में हमने देखा है ज़्यादातर कि उसमें इनबॉक्स तो होता है, आउटबॉक्स होता है, ड्राफ्ट भी होता है, पर उसमें कौन सा कॉमन नहीं होता है, जंक। तो इसका मतलब इसका सही आंसर है जंक। ऑप्शन कौन सा सही है, सी वाला, ठीक है। चलिए question number 74, what does M I M E stand for in email. Email में एम आई एम ई का क्या मतलब होता है, और ऐसे फुल फॉर्म से हमेशा पूछे जाते हैं। Mail internet access extensions, multipurpose internet mail extensions, message inter, uh, interaction and mail exchange और mail box internet management environment. देखो जब भी आप ट्रिपल सी और O-Level का पेपर दे तो आप हमेशा चारों ऑप्शन को पहले सही से पढ़ें, भले ही आपको अपना आंसर पहले ही ऑप्शन में मिल गया है, पर फिर भी आप चारों ऑप्शन को पढ़ें। उन ऑप्शन में हो सकता है सिमिलर कोई वर्ड दिया हुआ, ठीक है, तो आपको चारों ऑप्शन पढ़ना बहुत ज़रूरी है, इसमें ऑप्शन बहुत कंफ्यूजिंग होते हैं। तो देखिए इसका जो सही आंसर है, क्योंकि आंसर तो मुझे पहले ही मिल गया था, मल्टीपर्पज़ इंटरनेट मेल एक्सटेंशंस, पर हम चारों ऑप्शन बार-बार पढ़ रहे हैं। कभी हमें आंसर पहले ऑप्शन में भी मिल जाता है, सेकंड में मिल जाता है, थर्ड में मिल जाता है, पर चारों ऑप्शन बार-बार पढ़ रहे हैं क्योंकि सारे ऑप्शन एक बार पढ़ना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, what is the purpose of the retweet feature on Twitter. Twitter पर रीट्वीट सुविधा का उद्देश्य क्या है? ट्विटर पे जो रीट्वीट किया जाता है उस वो वो रीट्वीट होता क्या है? लोग कहते तो हैं उन्होंने रीट्वीट किया, रीट्वीट किया, उस रीट्वीट का क्या मतलब है? To repost someone else tweet, किसी और की पोस्ट को क्या करना, रीपोस्ट करना। किसी और ने पोस्ट किया कुछ, उसको हमने रीपोस्ट कर दिया। टू एडिट ए ट्वीट, किसी अपने ट्वीट को एडिट करना। टू बुकमार्क अ ट्वीट, अपने किसी ट्वीट को बुकमार्क करना। To reply to a tweet, किसी भी ट्वीट पे रिप्लाई देना। तो इसका जो सही आंसर है वो है A, to repost someone else tweet, किसी और की पोस्ट को रिपोर्ट कर देना। क्या करना, रिपोस्ट कर देना, ठीक है। तो गाइस हमारे 75 क्वेश्चंस हो चुके हैं और अब हमने लास्ट में 25 रखे हैं ट्रू फॉल्स। क्या रखे? True false. तो वो ट्रू फॉल्स अब हम लोग देखेंगे तो ताकि हमें ये पता चल जाए कि हमारा कॉन्सेप्ट कितना क्लियर हो चुका है। तो सबसे पहला है the internet and the world wide web are the same thing, मतलब इंटरनेट और वर्ल्ड वाइड वेब एक ही चीज़ है। तो ये तो देखिए बिल्कुल गलत है, ये दोनों सेम चीज़ तो है ही नहीं, ये क्या है, फॉल्स है। चलिए अगला क्वेश्चन अब देख लेते हैं। तो अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है the Twitter character limit for a tweet is 320 character. ये कह रहा है ट्विटर की जो कैरेक्टर लिमिट है वो 320 है। क्या 320 है? मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताई थी, कितनी बताई थी मैंने आपको, कई बार बता चुकी हूँ मैं, 280 है इसकी। तो इसका मतलब ये क्या है, ये भी फॉल्स है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन आप देख लेते हैं।
LinkedIn is a primarily a social networking platform for sharing photos and videos. ठीक है, ये Social Networking प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप वीडियोस या फिर फोटोज़ वगैरह शेयर कर सकते हो। तो ये सही चीज़ है क्योंकि ये ट्रू है, लिंक्डइन भी एक Social Networking प्लेटफॉर्म है। ठीक है, जहाँ से आपको जॉब्स वगैरह की भी अपॉर्चुनिटी मिलती रहती है। The internet was developed in twenty century. क्या Internet बीसवीं सदी में बना था? किसमें बना था Internet? कब बना था? 1969 में। तो ये कौन सी सदी है? उन्नीसवीं सदी, नाइनटीन सेंचुरी। तो इसका मतलब ये क्या हो गया? फॉल्स। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। In a hybrid topology two or more different types of network topologies are connected. एक हाइब्रिड टोपोलॉजी में दो या उससे ज़्यादा टोपोलॉजीज को कनेक्ट करके एक हाइब्रिड टोपोलॉजी बनाई जाती है। मतलब एक हाइब्रिड टोपोलॉजी में दो या दो से ज़्यादा टोपोलॉजीज का यूज़ होता है। ठीक है, तो मैंने आपको पहले भी ये चीज़ बताई क्लास के टाइम पे कि हाइब्रिड का मतलब ही होता है कि कोई ऐसी चीज़ जो दो या दो से ज़्यादा चीज़ों से मिलकर बनी हो। तो ये ऑप्शन सही है बिल्कुल, इसको हम ट्रू पे लगाएंगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number 81, FTP is used for email communication. Email communication के लिए एफटीपी यूज होता है, मतलब फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। क्या ये प्रोटोकॉल मेल में यूज होता है? नहीं यूज होता है। मैंने आपको बताया है SMTP protocol, SMTP simple mail transfer protocol mail में यूज किया जाता है, एफ, एफटीपी नहीं यूज किया जाता है। एफटीपी फाइल ट्रांसफर के लिए यूज होता है। तो इसका मतलब ये क्या है? फॉल्स है। चलिए अगला देख लेते हैं। The term viral in social media refers to an infectious disease. ये क्या कह रहा है कि सोशल मीडिया में वायरल का मतलब एक इन्फेक्शियस डिसीज है ना। ये कह रहा है कि कोई ऐसी बीमारी हो जाती है जो इन्फेक्शन वाली हो, उसको क्या कहते हैं सोशल मीडिया पे उसे वायरल कहते हैं। जैसे नॉर्मल लैंग्वेज हम लोग कहते हैं वायरल चल रहा है, वायरल, वो क्या है? इन्फेक्शियस डिसीज है। तो क्या सोशल मीडिया पे भी उसी को वायरल कहा जाता है जिसको कोई ऐसे इन्फेक्शियस डिसीज हो जाती है? नहीं भाई, सोशल मीडिया पे वायरल होने का मतलब होता है फेमस हो गया, रील चल गई भाई। ठीक है, जैसे वो रील वायरल हो गई, वीडियो वायरल हो गई, वायरल मतलब वो वीडियो अच्छी चल गई, फेमस हो गई वीडियो। ठीक है, तो ये चीज़ तो गलत है। ठीक है, चलिए अगला देख लेते हैं। IPv6 is the latest version of the internet protocol. IPv6 किसका लेटेस्ट वर्जन है, किसका है? Internet protocol. बताया अभी आपको कि उसके दो अभी तक के वर्जन आए हैं, IPv4, IP के मतलब आईपी एड्रेस के अभी तक दो वर्जन आए Internet प्रोटोकॉल के, IPv4 उसके बाद IPv6। तो हाँ, IPv6 लेटेस्ट वर्जन है, ये ट्रू है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। The term blog is short of binary log. ये कह रहा है ब्लॉग किसका शॉर्ट फॉर्म है? बाइनरी लॉग का। तो ये चीज़ देखिए गलत है, ब्लॉग है शॉर्ट फॉर्म किसका? वेबलॉग का।
ठीक है, तो ये चीज़ क्या है, गलत है, फॉल्स है ये। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। A star topology is characterized by a central of hub. ये कह रहा है कि स्टार टोपोलॉजी में सेंटर में एक हब होता है, ठीक है, which all devices connected to this central point. जितनी भी डिवाइसेस हैं वो सभी इस सेंट्रल पॉइंट से कनेक्टेड है। तो क्या ये स्टार टोपोलॉजी है? मैंने आपको सारी टोपोलॉजीज पहले पढ़ाई हैं, तो हाँ सही बात है, यही स्टार टोपोलॉजी जिसमें सेंट्रल में एक हब होता है और सारी डिवाइसेस उस हब से कनेक्टेड होती हैं। चलिए अगला देख लेते हैं। A modem is used to convert digital signals into analog signals for internet transmission. मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले ये बताया था कि मॉडम का काम होता है डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करना, ठीक है। तो इसका मतलब ये आंसर क्या है, इसका ट्रू है, ये सही चीज़ है। और मॉडम का मैंने आपको फुल फॉर्म अभी क्या बताया था, मॉड्यूलेटर एंड डीमॉड्यूलेटर, ठीक है। चलिए अगला 87, a hashtag is primarily used to indicate a question in social media. तो मैंने आपको अभी हैशटैग का यूज़ बताया था, उसका यूज़ ये नहीं था कि किसी क्वेश्चन को आप क्या कर रहे हो, इंडिकेट कर रहे हो, है ना। तो हैशटैग का मैंने अभी आपको थोड़ी ही देर पहले यूज़ बताया था, तो ये भी क्या है, फॉल्स है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, question number 88। The like button on social media is primarily use to express disagreement. Social media पर लाइक बटन का यूज किया जाता है डिसएग्रीमेंट के लिए, सच है क्या ये? नहीं, ये लाइक बटन का यूज किया जाता है एप्रिसिएशन और अप्रूवल के लिए, एग्रीमेंट के लिए, डिसएग्रीमेंट के लिए नहीं। डिसएग्रीमेंट के लिए डिसलाइक का बटन यूज होता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये क्या है, फॉल्स है। चलिए तो 88 क्वेश्चंस हो चुके हैं, अब 89 क्वेश्चन देख लेते हैं। WiFi is a type of wireless networking technology. WiFi क्या है, एक वायरलेस networking टेक्नोलॉजी का टाइप है that allows devices to connect to a local area network, जो कि डिवाइसेस को एक लोकल एरिया नेटवर्क में कनेक्ट करने के लिए अलाउ करती है विदाउट फिजिकल केबल्स। बिना केबल के द्वारा, मतलब बिना केबल के क्या करती है, डिवाइसेस को एक लोकल एरिया नेटवर्क में कनेक्ट करने के लिए आपको सुविधा प्रदान, प्रदान करती है। कौन? वाईफाई, है ना। तो वाईफाई का मतलब ही है कि विदाउट फिजिकल केबल, वायरलेस। और किसमें यूज किया जाता है वाईफाई का? वाईफाई का यूज किया जाता है लैन में भी, पैन में भी और लैन में भी, ठीक है। तो सही आंसर आपका इसमें है, ये ट्रू हो जाएगा, ठीक। Question number 90, the OSI model stand for open system interconnection model. OSI की फुल फॉर्म ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन होती है, ठीक है, यही इसका सही आंसर है। चलिए ये ट्रू है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। A local area network LAN covers a small geographical area such as a single building or campus. तो हाँ, लोकल एरिया नेटवर्क का एक सिंगल बिल्डिंग, एक ऑर्गेनाइजेशन, एक बैंक, एक स्कूल, एक कॉलेज के अंदर ही यूज किया जाता है। तो ये आपका ट्रू है। और अब अगला देख क्वेश्चन देख लेते हैं 92। The internet is an example of a metropolitan area network. क्या internet मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क मतलब मैन का एग्जाम्पल है? नहीं, मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि internet वैन का एग्जाम्पल है, मैन का एक्स्ट्रानेट है।
लैन का इंटरनेट है और वैन का होता है इंटरनेट, तो इसीलिए ये क्या है, फॉल्स है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। A personal area network PAN is designed for personal device and covers a small area such as a room or personal person's workspace. A personal area network जो होता है वो एक पर्सन, किसी पर्सन का एक पर्सनल नेटवर्क भी हो सकता है जो अपने पर्सनली कोई यूज करे, या फिर एक रूम वगैरह के अंदर कनेक्ट किया जाता है। तो ये सही है, इस ये ऑप्शन आपका ट्रू है। ठीक है, पर्सनल एरिया नेटवर्क किसी रूम वगैरह कोई 10 मीटर की रेंज में यूज किया जाता है, मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले चीज़ बताई थी। A peer to peer, peer to peer का मतलब क्या होता है, एक सिस्टम से, ठीक है, डायरेक्ट दूसरा सिस्टम कनेक्ट होना, पीयर टू पीयर, जिसमें बीच में कोई भी सर्वर या कोई भी सेंट्रल हब ना हो, कोई भी सिस्टम डायरेक्ट दूसरे सिस्टम, मतलब एक क्लाइंट डायरेक्ट, एक क्लाइंट डायरेक्ट दूसरे क्लाइंट से कनेक्ट हो जाए और यहाँ पे कोई भी सर्वर ना हो, उसे कहते हैं पीयर टू पीयर। ठीक है, network relies on a centralised server for resources management and access control. ये कह रहा है उसका सेंटर में एक सर्वर होता है जो कि किस लिए, resources management and access control. तो मैंने आपको बताया कि पीयर टू पीयर में कोई सर्वर नहीं होता, इसका मतलब क्या है, फॉल्स है। ठीक है, जिसमें सर्वर होता है उसको पीयर टू पीयर मॉडल नहीं कहते, उसको क्या कहते हैं, क्लाइंट सर्वर मॉडल। ये दिस, ये दो तरीके के मॉडल होते हैं, एक पीयर टू पीयर मॉडल और एक client server model. Peer to peer में सर्वर नहीं होता, क्लाइंट टू इसमें क्लाइंट टू सर्विस मॉडल में क्या होता है, सर्वर होता है। ठीक है, अगला question 95, virtual reality completed completely immerses user in a computer generated environment. Virtual reality क्या करती है कि किसी भी पर्सन को कंप्लीटली क्या करती है, कंप्यूटर जनरेटेड एनवायरनमेंट आपको इमर्स कराती है, उसका आपको एहसास कराती है, जो कि बिल्कुल भी रियल नहीं होता है। आपको एक हेडसेट पहना दिया जाएगा, आप ऐसे कंप्यूटर जनरेटेड में चले जाएंगे जो कि वर्चुअल रियलिटी, आपको ऐसा लग रहा है कि वो रियल है, क्योंकि आप वर्चुअल रियलिटी का यूज करते टाइम आपको बाहर की दुनिया नहीं दिखती, उसका आपको एहसास नहीं होता, और आपको एक कोई कंप्यूटर जनरेटेड आपको कोई दूसरा वर्ड दिखेगा उस, तो ये सच है। ठीक है, चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो अग-, अगला क्वेश्चन है, Snapchat filters that add virtual elements to a user's face are examples of, of augmented reality. ये कह रहा है स्नैपचैट के फिल्टर जो होते हैं, जो किसी भी पर्सन के चेहरे को चेंज कर देते हैं, उसमें नए नए फिल्टर्स ऐड करके कुछ भी दिखा देते हैं, तो वो किसका एग्जाम्पल है, ऑगमेंटेड रियलिटी का। तो ये सच है भाई, वो ऑगमेंटेड रियलिटी का एग्जाम्पल है। मैंने आपको पढ़ाया है कि ऑगमेंटेड रियलिटी क्या करता है, रियल चीज़ों को थोड़ा सा क्रिएटिव करके आपको दिखा देता है, लेकिन जिसका रियल लाइफ से कोई रिलेशन होता है, रियल लाइफ की चीज़ों को ही वो क्रिएटिव करके दिखाता है। पर वर्चुअल रियलिटी तो रियल लाइफ से बिल्कुल कनेक्टेड होती नहीं, वो तो एकदम दूसरी आपको दुनिया में पहुंचा देता है जो कि कंप्यूटर जनरेटेड दुनिया होती है पूरी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, antivirus software is only effective against viruses. Antivirus software जो है वो सिर्फ वायरस के अगेंस्ट इफेक्टिव होते हैं and not other type of malware. मतलब एंटीवायरस सिर्फ वायरस से लड़ते हैं, बाकी किसी भी मालवेयर से नहीं लड़ते हैं, ऐसा कुछ नहीं। एंटीवायरस हर तरीके के मालवेयर से लड़ते हैं, ठीक है। मालवेयर ही आपका वायरस भी क्या है, एक मालवेयर है, तो ये तो गलत हो गया, इसका मतलब इसका सही आंसर है फॉल्स। और question number 98, in incognito mode in web browser ensure that no browsing history और cookies are stored during in session. Incognito mode का जब आप गूगल क्रोम वगैरह में यूज करते हो तो वो क्या करता है कि जब आप का सेशन चल रहा होता है तो वो कोई भी ब्राउजिंग हिस्ट्री या कुकीज़ को सेव नहीं करता है। हाँ, ये सही बात है, ये आपका ट्रू हो जाएगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं, Google Chrome is an open source web browser developed by Mozilla. तो ये बिल्कुल गलत है, गूगल क्रोम को मोजिला ने डेवलप नहीं किया, गूगल ने खुद ही उसको डेवलप किया है, ठीक है। और ये ओपन सोर्स ऑपरे-, ये ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर भी नहीं है, क्लोज सोर्स सॉफ्टवेयर है ये। लास्ट क्वेश्चन है, bookmarks are favourites in browsers allow use to save and easily access specific web page. Bookmark का काम क्या होता है कि किसी भी वेब पेज को सेव करना और उसको ईजिली एक्सेस कर लेना किसी भी स्पेसिफिक वेब पेज को, ठीक है। तो हाँ, बुकमार्क का यही काम होता है, किसी भी पेज को जब आप बुकमार्क कर लेते हो तो उसको आप इजीली किसी भी टाइम डायरेक्ट उसको एक्सेस कर लेते हो। सो गाइज, हमने अपने इंटरनेट के 100 क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं। मैंने पूरी कोशिश की है कि उनको मैं अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊँ। फिलहाल अगर आपको कोई तब भी डाउट रह जाता है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर जरूर कर दें। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। All the best, have a nice day.